हमारी सुपर एंटियों को रोटी खुल बना कर और गैली के टपूरियों को शोट मार के यसा लगता है जैसे इन्होंने माउंट एवरेस्ट की चड़ाई गर्डी अगर आपके आचुबाचु भी इसे प्रतीबा के धनी प्रानी बेठा है तो ज़रा ये विडियो उन्हें भी बेजिये क्योंकि इसे देखने के बाद उन्हें अपनी प्रतीबा का फ़ भी नज़र नहीं आएगा वेल आप भी वीडियो को बिल्कुल मिस्मत कीजिए क्योंकि यहां आपको राई किलो के हाथ वाले सनी चैचा से लेकर नोरा को डांस का मतलब समझाने वाली मोहतरमा तक दिखने वाली है इसलिए डाउन्ट मिस्दी वीडियो दोस्तो हवा में उड़ते हुए हीरो को तो हम कहीं बार देख चुके है लेगिन क्या आपने कभी रियल लाइफ में किसी ऐसे इंसान को देखा है जो हवा से बाते करता हो देखिए इस बाई साब को जो एक ही बार में किसी पक्षी की तरह उड़ते हुए पूरी सड़क को पार कर जाते हैं एसे इंसानों को देख करना मुझे कभी-कभी डोक्टरों के उपर शक होता है कि साले के इनके पेदा होने के बाद वो इने कोई तागत का इंजेक्शन तो नहीं लगाते जो हमें नहीं लगाते ज्यान से देखिए इने सरवर खेती कम है लेकिन बाजूओं में दम सन्नी से भी डबल है चच्चा जीना है फुल फॉर्म में आकर एक के बाद एक अपने शुब हातों से बेस बोल को ऐसे चटकाया है जैसे मम्मी अपने नोनी हालो के बम चटकाती है अगर ये प्राणी अमरी फोज में होता तो कम सकम ये सो लोगों का भला हो जाता क्योंकि सबकी हाई जंप ये जनाब इकलोती ही पूरी कर देते मतलब कुछ मिटर तक तो ठीक लगिन ये जनाब तो लगता है इसे भाई को देखके लगता है इनकी सेटिंग के घर के चारो तरफ दिवारे काफी उची रही होंगी इसलिए जनाब इतनी मेहनत करने में लगे पड़े है दोस्ता आपने आज तक स्केटिंग तो बहुत देखी होंगी लेकिन क्या आपने कभी एसी सकेटिंग देखी है जिसमें इंसान हवा से नहीं बलकि जमीन से बाते करता है है नहीं ना मिल ये इनसे जो बार्स के नीचे से सकेटिंग करते हुए ऐसे निकलती है जैसे कोई ट्रेन गुफा से निकलती है इनका नाम है स्रिष्टी शर्मा इन्होंने एक दशमलव छे नो सेगेंड्स में दस बार्स के अंडर से सबसे तेज लिम्बो सकेटिंग का वर्ल्ड रिकूट बनाया है इतना ही नहीं स्रिष्टी आईज पर भी लिम्बो सकेटिंग करती है और इन्होंने महस 11 साल की उम्रों में लोईस्ट लिंबो स्केटिंग का वर्ल्ड रिकोर्ड भी अपने नाम किया है आप तो इनकी चुत्ते में बेफिटनी होता है अक्सर लड़के लड़कियों को देखकर अपना बेलेंस को बेटते हैं पर गलती देखो उनकी भी नहीं है बेलेंस बनाना कोई हलुआ बनाने चितना आसान काम तो है नहीं वेलागेड़ आपका भी ये खयाल है तो जड़ा इस क्लिप को देखिए ये जो दो भाई आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं ये यहाँ गिली दंडा या कंचा गोली खेले नहीं आए हैं बलकि ये दोनों तो एक एसा वर्ल्ड रिकॉड कायम करने वाले हैं जो आपको दंग कर देगा अगर आपको ये इस्टंड शारू खान के दीपिका बादू कौन को मंदर की सीडिया पर चड़ाने जितना आसान लग रहा है तो अपनी गलत फेमी दूर कर लीजिए क्योंकि एक के सर पर दूसरा शक्स और इतनी सारी सीडिया चड़ना वो भी फूल बैलेंस बे ना बाबा ना अगर सामने वाला गिरता तो कुछ भी हो सकता था लेकिन मानना पड़ेगा दुनिया में बहुत टैलेंट है हाल ही में सोशल मेडिया पर एक वीडियो वाइरल हुई थी जिसमें एक अम्मा जी पानी के उपर चल रही थी लेकिन क्या ये इतना असान है शायद नहीं पर हुनर हो तो सब आजान है अम्मा जी की बात नहीं कर रहे हैं वो तो किनारे पर चल रही थी अब नजर यहां गुमाईए इस सहाब पर यो पानी में ऐसे स्टंट कर रहा है जैसे वो पानी नहीं बलकि मुलायम गद्धे जैसे जमीन हो मतलब भाई जी कभी आगे तो कभी पीछे तो कभी टाइटनीक के पोज में नजर आए वह भाई जी आप तो उस्तादों के भी उस्ताद निकले वेसे तो जिम करने का कीड़ा लगबग हर यूवा में होता है लेकिन जब बाड़ी आती है वेट लिफ्टिंग की तो यूवा पिड़ी ऐसे कापती है जैसे सामने बूता गया हो पर इन महतरमा की तो बात ही अलग है महतरमा के लेटने के स्टाइल पर मत जाईए मैडम योगा नहीं कर रही है बलकि डंबल का इंतजार कर रही है जो सामने से लुड़कता हुआ इनके पास आने वाला है उसके वाज होने वाला है वो आप अपने आखों से देखिए दीदी की वेट लिफ्टिंग देख तो इसा लग रहा है जैसे पेरों में डंबल नहीं बलकि कोई रूई का तकिया है जीसे वो मजे से जुला रही है वैसे वाजों को दुनिया के इन प्रती बावान लोगों का टेलेंट पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए और हाँ चेनल पर नए हैं तो चेनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए वैसे कुछ भी गई है सोशल मीडिया जब से आया है हमें इसी इसी चीज़े देखने को मिल जाती है जिनने बिना सोशल मीडिया के देख पाना किसी सपने से कम नहीं था अब इस क्लिप को ही देख लीजिए जो ये बताती है कि मॉम सच में सुपर मॉम सोती है हुआ यूँ कि मेडम जी के एक हाथ में था क्यूट सा बेबी और दूसरे हाथ से उन्होंने बेग निकाल लिया लेकिन अब मेडम को लगा कि नॉर्मल तरह से तो सभी सामान रखके केबिन की खिड़की बंद कर सकते हैं क्यों ना मैं कुछ अलग करूँ अब आप ही देखिए मेडम ने किस अंदाज में केबिन को बंद किया है विसे बता दे मेडम इस तरह के स्टन्ट करती रेती हैं आप इनका इंस्टा अकाउंट भी देख सकते हैं दोस्तों डांस करते करते हैं अगर ज्यादा फिरकी लग जाए तो क्या होता है चकर आजाते हैं और हम बे मुसमरस पड़ते हैं लेकिन अब हम आपको दिखाने वाले हैं फिरकी प्लस इसकेटिंग का आमेजिंग कॉम्बिनेशन इन जनाब को ज़रा ध्यान से देखिए क्योंकि जनाब अभी आपको एक इसा करतब दिखाने वाले हैं जिसे देख कर आपका सर सही में चकर आ जाएगा बोड़े बाबा मुझे तो सही में चकर आ गए दोस्तो कुछ भी कही है मेरा मानना ही कि आजकल मम्मी की मेंड़कियो में आपसे ज्यादा टेलेंट है अभी आपने नोरा को डांस सिखाने वाली मोहतरमा कहां देखी है कुईना जी उनसे मिलने से पहले जरा इस क्लिप पर नजर डाली है दीदी को दो कारों की बीच में खड़ा देगी ये मत सूचिएगा कि दीदी फोटो कीचवा रही है बलकि अभी ये मोहतरमा कुछ ऐसा स्टंट करने वाली है जिसे देख गुलमाल के सूपर हीरो बोले तो अजरी देवगन साब भी अपते स्टंट को भूल जाएंगे वादिरी क्या बात है परणा हमारे मम्मी के मगड मच्चो की तो ऐसे स्टंट में पेंटे वड़ जाती है अब जरा आप इस क्लिप को देखिए क्योंकि लंगोटी पेन ये दोनों भाई आपको बताएंगे कि ताल मेल किसे कहते हैं देखा क्या मस्त ताल मेल है ना देख रहे हैं ना कुछ पूछ रहे हैं लगिन फिर भी टाइमिंग इतनी से में कि उचलते हुए एक ने रिंग छोड़ी और दूसरे ने उचलते हुए पकड़ भी ली वागए लाइफ में अगर एसी ताल मेल आ जाए तो हर जोड़ी रितेश देशमुक और उनकी वाइप जैसी हो जाए दोस्तों आपने कई बार देखा होगा लोग बड़े बड़े ट्रक्टोर कारों को खिषते हैं जबकि उनका वजन इनके वजन से कई गुना ज्यादा होता है पर ये तो कुछ भी नहीं है आज हम आपको एक ऐसे इनसान से मिलवाने जा रहे हैं जो अपने नाजूक शरीर से प्लेन को जुला जुला रहे हैं देखिए ये है वो प्लेन जिसका वजन है 44,000 LBS यानि करीबन 20,000 किलोग्राम के आसपास कोर्स लेंदे 25 मिटर्स और इसे खिषने की जो टाइम लिमिट दी गई है वो है एक मिनिट अब यहाँ जो इस प्लेन को बाउंडरी लाइन पर सबसे पहले और सबसे कम टाइम में लाएगा वही इस दुनिया का सबसे मस्बूत इनसान कहलाएगा अब कई लोग आये प्लेन को खीचा और अपनी तागत दिखाई लेकिन जब मेदान में जी वी आर के एड़ी होल उतर है तो सबकी आँखे खुली की खुली रह गई क्योंकि इन्होंने महस एक मिनिट में प्लेन को साड़े 24 मिटर्स खीच लिया बताईए क्या है कोई माई कलाल जो इनको टक कर दे सके जनाब ने एक मिनिट में 25 मिटर्स तक इस प्लेन को खीच कर दुनिया का सबसे तागत वर और मजबूतर इंसान होने का खिताब अपने नाम कर लिया बई पुश अप्स तो आप सबने मारी होंगी लेकिन बिना रुके बिना ठके और बिना पेरों को जमिन पर लगाए पुश अप्स मारी है कभी अगर मारी भी है तो कितनी मारी है और केसे मारी है वेल आपका तो बता नहीं लेकिन इन जनाब ने सोक आंकड़ा भी बार गिया है और कचुए की तरह गिस गिस कर नायाब तरह से पूश अपस मारने का एक नया तरीका इज़ाद भी गिया है यह है अमन्दीप से ही जो इंडिया के नहीं बलकि पूरी दुनिया के सबसे मजबूत इंसान बनना चाहते है और इनके करतब आपको एब बता देंगे कि अमन्दीप सी ही में यह क्वालिटी है क्योंकि वो ना सिर्फ तलवार को घर्दन पर उससे कार को बांध कार के साथ उस पर बेठे लोगों को पूल गर सकते हैं बलकि वो एक मात्र इसे इंसान भी है जिसकी बाज़वों पर या बोडी पर अगर लोहे की सरीयों से वार किया जाए तो वो भी टेडी बर जाती है इतना ही नहीं अमन्दीप सी सिर्फ अपने दातों से ही किसी भी इंसान को उठा कर वेग भी सकते हैं तो है ना लोखंडे वाली पावर वैसे अगर मुझे मुझे मुगा मिला तो मैं अमन्दीप सी से दोस्ती करना चाहूंगा वो क्या है ना एसे मजबूत और ठीका हो इंसान अगर दोस्त हो तो अच्छे अच्छे हम से खोफ खाते हैं अगर आप कोई फंक्शन या पाल्टी करने वाले हैं और उसके लिए चेर सेट अप करने वाले इंसान को ढूंड रहे हैं तो कहीं मज जाईए बस केसे भी करके इस भाई का फोन नंबर निकाल लीजिए क्योंकि भाई साब कुछी सेगंड्स में कुर्सियों को सेट कर देंगे वो भी इतने अनोखे अंदास में कि आप इनके फेन हो जाएंगे चाइना में रहने वाले इस इंसान को देखकर चाकू को भी भाई अपने आप पर शरम आ जाए क्योंकि ये बाई साहब ना सिर्फ एट पत्थरों को अपनी बाजवों से चटका दे हैं बलकि इनकी गरदन भी फल जल एगर मजबूट चीजों को मिंटों में चटका देती है और इनकी कीक से तो जितनी दूरी हो सके उतनी दूरी रखियेगा वर्णा इस लोए के पाइप की तरह आपकी अड़ी भी चूर चूर होकर पढ़ लोग सिधार जाएगी पेंटर तो आपने बहुत देखे होंगे लेकिन इस बाई जैसा पेंटर तो शायद पेदा भी नहीं हुआ होगा क्योंकि ये जनाब इसी पेंटिंग करते हैं जैसे कोई गिर्गी इट रंग बदलता है मलब चीजों को बेगड़ाउंड में बिलकुल मर्ज कैसे करना है ये कोई इस कलाकार से सीखे विसे कुछ भी गई है भाई के अंदर काफी टेलेंट है इनके लिए एक लेक तो बनता है यार दुनिया में इसी कई मशीने हैं जो सुपर फास्ट तरह से काम करके काम को मिंटों में खतम कर देती है लेकिन इस होनार बालक को देख लगता है कि इस से तेज तो कोई मशीन बना ही नहीं जा सकती है चलिए अब आपको मिलवाते हैं उन मोहतरमा से जो अपने लिंबो डांस से नोरा के बेली को भी टक कर देने वाली है आपकी स्क्रिन पर अभी कार के नीचे अपना लिंबो फॉर्म दिखाने वाली ये मोहतरमा इतनी टेलेंटेड है एक छड़ी के नीचे भी लिंबो डांस कर सकती है इस सुन्दर गण्या का नाम है शेमी का चार्ल्स जिन्होंने लोईस्ट लिंबो डांस में वर्ल्ड रिकोड बनाया है इनका ये लिंबो डांस देखकर कहना पड़ेगा वोस जब हिम्मत हो तो सब कुछ किया जा सकता है वेल आपको इनका ये लिंबो डांस कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताइए वडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए चलिए फिर मिलते हैं किसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केर